आपको इस चैनल पे सारी डिटेल्स दे रहा हूं तो आज उसी कड़ी में जो पहला पेपर होता है उसका नाम है इंटरनेट टेकनलोजी एंड बिजनस आफ नेटवर्क बेसिस मित्रो उसके बारे में आज मैं पूरी जानकारी दूँगा कि यह हमारा जो स्लेबस इसका स्लेबस क्या है कितने दिन में पढ़ना है कैसे क्या करना है इसकी पूरी डिटेल्स हम आपको मित्रो देंगे तो हम बात करते हैं आज के ओलेबल के पहले पेपर पे जो की चेंज हुआ है रिविजन फाइब में यानि की M1R5 जो इसका नाम क्या है जो इसका कोड है वो है M1R5 जिसको हम लोग यानि की IT टूल्स एंड बिजनस आफ नेटवर्क बेसिस हमार इसी इसी चैटर की बात करने वाले हैं इसी बुक की बात करेंगे कि इसको कैसे हम लोग पास करें अगर जुलाई में जो लोग एकजाम देना चाहते हैं वो लोग कैसे इसको पढ़ें कि अच्छा से अच्छा मार्स पास सकें इसका स्लेवर्स क्या है तो मित्रो हम बा इसके बाद कुछ नहीं करना है, इतना ही हमें पूरा पढ़ना है, तो हम बात करते हैं इसके syllabus पे, कि आखिर इसका syllabus क्या-क्या है, क्या-क्या आप लोगों को पढ़ना है, तो सदर पहले हम बात करते हैं, इसके पहले topic पे, जिसका नाम है क्या, introduction of computer, यानि मतलब क्या हुआ, स of computer, demerits of computer, limitations of computer, generations of computer, application of computer, ये एक चीज़े क्या है, output, history, ये सारे storage device, types of computer, ये सब कुछ आप लोगों को पढ़ाया जाएगा, किसमे, introduction of computer, ये आता है 10 नमबर का, यानि कि आपके exam में कितने नमबर का आएगा, ये 10 नमबर का आएगा, इसलिए इसको 10 नमबर के ही लायक पढ पढ़ना चाहिए, ठीक है, तो 10 नमबर के लायक हम लोग पढ़ेंगे, और हाँ, पंदर तारीफ सेमने बताया है कि आपको 15 फर्वरी से हमारी live class स्टार्ट होरी सामको, IT tools की ही स्टार्ट होगी, तो आप लोग उसको पढ़ सकते हैं मित्रों, ठीक है, दूसरा क्या है, introduction of OS यानि की operating system, ठीक है, हम बात करते हैं दूसरे की, तो अब operating system क्या होते हैं, operating system कैसे जोते हैं, desktop के कौन से operating system होते हैं, mobile के कौन से operating system होते हैं, हम लोग operating system install कैसे करेंगे, operating system remove कैसे करेंगे, and its file extension, इतना चीज हम लोग किसे पढ़ेंगे, introduction of OS यानि की introduction of operating system सिस्टम की बात करेंगे अगर हम लोग तो इतना हम लोग पढ़ेंगे अब तीसरा आता है हमारा वर्ड प्रोसेसिंग वर्ड प्रोसेसिंग अब वर्ड प्रोसेसिंग के अगर बात करें तो इसको हम लोग क्या कहते हैं MS Word भी कह सकते हैं, ठीक है, इसको हम लोग Writer भी कह सकते हैं, मतलब क्या हुआ, अगर हम लोग नए पुराने वर्जन में देखें तो इसको हम लोग MS Word कहेंगे, अगर नए वर्जन में देखें तो इसको हम लोग Writer कहेंगे, क्योंकि जो मारा Libre Office है, Libre Office के Cording राइटर है, और यह MS Office के Cording क्या है, MS Word है मित्रों, तो इसमें हम लोग Open पढ़ेंगे, Saving पढ़ेंगे, Formating of Fits पढ़ेंगे, Graphs पढ़ेंगे, Manipulating पढ़ेंगे, Tables के बारे में पढ़ेंगे, Border पढ़ेंगे, Setting पढ़ेंगे, Mail Merge पढ़ेंगे, Mail Merge that is a very important topic, because यह हर exam में Mail Merge से question आता ही आता है, तो Mail Merge को हम लोगों को जरूर से जरूर पढ़ना है, अगर हम चौथी topic की बात करें तो वो है Spread Seat, क्या है, Spread Seat है, अब Spread Seat आप बहुत अच्छे जानते हैं, अगर हम बात करें MS Office के Cording, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, MS Excel कहेंगे, अगर हम बात करें Libre Office के Cording, तो इसको हम हम लोग क्या कहेंगे, Cal, तो इसमें क्या कहा पढ़ेंगे, हम लोग basic knowledge of Excel पढ़ेंगे, opening पढ़ेंगे, saving पढ़ेंगे, printing पढ़ेंगे, formulas पढ़ेंगे, सारे functions पढ़ेंगे, chart कैसे create होते हैं, ये चीज़े हम लोग पढ़ेंगे, उसके बाद जो हमारा चौथा topic आएगा, प IMS Powerpoint कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं, IMS Powerpoint कहते हैं, लेकिन अगर हम लोग LIBREat Office की बात कर तो इसको हम लोग impression कहते हैं, क्या कहते हैं, impression कहते हैं यानि impress कहते हैं तो ये है हमारा क्या चाहिए उता पच्वा टॉपिक है जो हमारा जिसमें हम लोग presentation की बात करें अगर तो ये इसमें ये सारे जो है 20-20 number के आते हैं चाहे वो word से ले लिजिए चाहे वो spread seat से ले लिजिए चाहे वो presentation से ले लिजिए 20-20 number का question इससे आता है कितना 20-20 number question आता है इसलिए ये पढ़ना बहुत important और हम लोगों को मेहनत से पढ़ना तो presentation में हम लोग basic पढ़ेंगे manipulating slides पढ़ेंगे inserting पढ़ेंगे object multimedia slides हो इतना चीज हमें पढ़ना है मितरो जो हमारा छटमा topic है वो email social and government society क्या है email social and governance society ठीक है अब ये क्या होता है ये हमारा नया चूड़ा हुए जिसमें हम लोग gmail के बारें पढ़ेंगे यानि email के बारेंगे social network के बारेंगे messaging पढ़ेंगे blogs पढ़ेंगे social media हम लोग handle कैसे करेंगे network हमारा कैसे चलता है market में तो इसकी जानकारी हम लोग लेंगे जो हमारा अगला topic है उसका नाम है digital financial tools and application क्या है digital financial tools and application digital financial tools and its application इसके बारे हम लोग पढ़ेंगे ठीक है मतलब क्या हुआ कि इसकी भी detail हम लोग पूरी पढ़ लेंगे कि हमारा जो digital finance क्या चल रहा है इसके tools क्या क्या है internet banking हम लोग कैसे यूज करेंगे e-commercial service कैसे यूज करेंगे एप digital locker यह सारी चीज हम लोग कैसे पढ़ेंगे जो हमारा आखरी topic है उसका नाम है overview of future skill and cyber security यानि कि हम लोग latest technology जीतने भी आ रहे है market में सब कुछ पढ़ेंगे इसी में यह हमारा last topic है मित्रों इसमें हम लोग cyber security and features के बारे में पढ़ेंगे IECT की fields के बारे में बात करेंगे जितने भी नए updates हमारे आ रहे हैं जो कि आपको पता चला है triple C जैसे course में भी cyber security को add कर दिया गया है तो वहां से भी सारे questions आपके बनते हैं तो मित्रों आप लोग चाहें यहां से पढ़े चाहें वहां से पढ़े बात एक ही है आप लोग यहां पढ़ लेंगे तो वहां का काम हो जाएगा वहां पढ़ लेंगे तो यहां का काम हो जाएगा यह basic चीज़ है मित्रों यानि IT tools को pass करना बहुत ही आसान है क्योंकि एकदम basic है मित्रों IT tools मतलब एकदम basic basic computer तो IT tools में आपको कोई समस्या नहीं होनी चाहिए बाकि अगर आपको कोई समस्या होती है then you can contact me in my whatsapp